Hello Friends, Daily Vocabulary Part 10 में आपका स्वागत है तो आज हम देखें सिखेंगे Air और Air दोनों को हम पढ़ेंगे Air और इनका मेनिंग क्या होता है तो देखें Air, A, I, R Air means इसको हम करते हैं हवा Air means हवा, जैसे कह रहा कि We should breathe in the fresh air हमें ताजे हवा में सास लेना चाहिए दूसरा हमारा वर्ड भी है Air जिसका स्पेलिंग है H, E, I, R Air को हम कहते हैं उत्तराधिकारी उत्तराधिकारी मतलब किसी राजा का बेटा जो उसके पद के लिए होता है उत्तराधिकारी किसी काम के लिए जैसे करा The King's eldest son was the heir to the throne लब राजा का सबसे बड़ा बेटा सिंहासन का उत्तराधिकारी था